नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's Vlog पर। दोस्तों, यहाँ पर विंटर के मेरे जितने भी फ्लावरिंग प्लांट हैं सभी के अंदर खूब अच्छे से अब फ्लावरिंग जो है होना शुरू हो गई है। और आज मैंने देखा पेंजी के अंदर भी देखिए ये एक फ्लावर आने वाला है और इसके अंदर भी देखिए यहाँ पर ये कलियाँ बन रही हैं और कैलेंडुला में भी ढेर सारी कलियाँ जो हैं बन रही हैं। इस वाले की कुछ पत्तियाँ येलो हो रही हैं। इसके अंदर मैंने गुड़ाई के लिए जगह नहीं छोड़ी, दो दो प्लांट एक साथ डाल दिए और देखेंगे थोड़ी सी जगह बनाकर गुड़ाई ज़रूर कर देंगे। आज की अपनी इस वीडियो में मैं आप लोगों से किस तरीके से हम marigold के प्लांट में जो है खूब ढेर सारी फ्लावरिंग पा सकते हैं, लंबे समय तक जो है इस प्लांट से फ्लावर ले सकते हैं, इस वीडियो के अंदर जो है आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। यहाँ पर मेरे ये सारे के सारे जो आप लोग ये इस प्लांटर के अंदर लगे हुए marigold देख रहे हैं, ये सभी जाफरी वैरायटी के हैं और इन सभी के अंदर ही इतनी ज़्यादा ब्लूमिंग हुई है कि आप लोगों को देखकर लगेगा कि जैसे छोटे-छोटे पौधे नहीं बल्कि गुलदस्ते हों। इनकी वैरायटीज़ भी आप लोगों को अलग-अलग दिख जाएंगी। सबसे पहला काम जो हमें marigold के साथ करते रहना है कि इनके वो फ्लावर्स जो स्पेंड हो जाते हैं उनको हमें जो है निकालते जाना है। प्लांट अनायास इस पर अपनी एनर्जी खर्च करे, इसको पकाने में लगा दे, उससे अच्छा है कि हम इसको जब ये हमारे फ्लावर्स जो हैं वो थोड़ा फेड होने लगें तो इनको हम तोड़कर निकालते जाएं। प्लांट से रेगुलरली जो है हमको टच में रहना है और इस तरीके से जो भी हमको फ्लावर्स जो हैं वो थोड़ा फैट कंडीशन में दिखें उनको हमें तोड़ तोड़ कर निकालते जाना है। यहाँ पर देखिए, और आप चाहें तो इसको सेव करके रख सकते हैं, थोड़ा सुखा लीजिए और सुखाने के बाद जो है ये फिर से सीडलिंग के लिए जो है तैयार हो जाता है। तो जितने भी फैट फ्लावर्स हैं सबसे पहले मैं इनको निकाल देता हूँ। सीजर की मदद से भी आप कट कर सकते हैं, साथ ही साथ हाथ से भी इसी तरीके से मैं तो तोड़ के ऐसे ही निकालते जाता हूँ। मेरे पास जो है marigold की देशी वैरायटी जिसको मैंने कटिंग से तैयार किया है, देखिए कितने सारे फ्लावर्स इसके अंदर भी आने वाले हैं। खूब सारी कलियां जो हैं बन गई हैं। मैंने इनकी पिंचिंग करी थी तो देखिए साइड साइड से खूब सारी नई ब्रांचेज भी ये निकाल रहे हैं। और इनको मैंने इसी तरीके से ग्रो बैग और छोटे-छोटे प्लांटर्स के अंदर लगा रखा है। और यहाँ पर मैंने इसको जो है एक एक कटिंग को जो है वो तीन तीन कटिंग को जो है एक एक पॉट के अंदर लगा रखा है।
तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा था मुझे कटिंग का। और यहाँ पर ये हैं मेरे जो हैं marigold के वो प्लांट जिनको आप लोगों ने देखकर काफ़ी सारे क्वेश्चंस पुटअप किए थे कि आपके पौधों की पत्तियों में इतनी शाइनिंग कैसे है, इतनी ज़्यादा ग्रीनरी कैसे है, शेयर करिएगा। तो आज की ये वीडियो जो है इसी टॉपिक पर होने वाली है। जिनके अंदर फ्लावर्स नहीं आए हैं, जिनके अंदर फ्लावर्स आ रहे हैं उन पर भी बात करेंगे। सबसे पहले तो जिनके अंदर फ्लावर्स नहीं आए हैं उनकी बात कर लेते हैं। मैंने देखिए इनकी पिंचिंग करी थी। पिंचिंग करने का मतलब जो यहाँ ऊपर की ब्रांच निकल के आ रही हो, जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ से पिंच किया था तो ये कई सारी ब्रांचेज यहाँ से बना रहा है। ऐसे ही मैंने सबके ऊपर की टिप को पिंच कर दिया था। और कुछ प्लांट तो मेरे ऐसे हैं जिनकी पिंचिंग मैंने दोबारा से कर दी थी। जैसे अब मुझे ऐसी कोई ब्रांच दिख नहीं रही है जिसमें मैं पिंचिंग करूँ, फिर भी जो है थोड़ा अगर दिखेगा कहीं से तो पिंचिंग करना बहुत ही अच्छा होता है। जितनी ज़्यादा हम पिंचिंग करते हैं हमारा प्लांट उतना ही ज़्यादा घना होता जाता है और उसके अंदर उतने ही ज़्यादा फ्लावर्स आते हैं। marigold में ये फार्मूला अप्लाई होता है कि मोर ब्रांचेज मोर फ्लावर्स। और इसके अलावा दूसरी चीज़ जो है, marigold के पौधों की मिट्टी की गुड़ाई हमें समय समय से करते रहना चाहिए। इसकी मिट्टी जितनी अच्छी भुरभुरी बनी रहेगी हमारे पौधों के लिए उतना ही अच्छा होगा। बात करी जाए आपके इस पौधे के लिए जो है मिट्टी कैसी बनानी है, तो one part garden soil, one part compost और वन पार्ट आपकी सैंड मिलाकर आपको मिट्टी तैयार करनी है, जिससे मिट्टी आपकी वेल ड्रेन भी हो, साथ ही साथ जो है मॉइस्चर को होल्ड भी कर सके। इसके बाद हमको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि पानी हमें तभी देना है जब मिट्टी हमारी जो है वो ड्राई कंडीशन पे चली जाए। बार बार हमको पानी नहीं देना है और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ड्राई कंडीशन पे हमको अपनी मिट्टी को नहीं रखना है। मिट्टी की गुड़ाई मैंने इस वजह से बताई थी क्योंकि इसमें बीट्स वगैरह भी निकला करते हैं और मिट्टी के ऊपरी परत पर एक ग्रीन कलर की पपड़ी जम जाती है जो हमारे पौधों के लिए जो है अच्छी नहीं होती है। और यहाँ पर ये देखिए मेरे ये कॉस्मोस सेंसेशन, इनके अंदर भी कितनी बड़ी बड़ी कलियाँ जो हैं वो बन रही हैं। तो ये भी अब जल्दी ही फ्लावरिंग पर आएगा। पिंचिंग वगैरह के कारण ये भी खूब अच्छे से घने बन गए हैं। तो मैं बात कर रहा था marigold पे, पहुंच गया कॉस्मोस पे। तो पानी हमें मिट्टी को चेक करके ही देना है और मॉइस्चर का एक लेवल हमेशा मेंटेन करके रखना है। अगली जो चीज़ है fertilizer की, मिट्टी की गुड़ाई कीजिए और हर पंद्रह दिन पर आप अपने इस पौधे को fertilizer देते रहिए। सबसे पहला fertilizer जो मैं अपने पौधों को प्रोवाइड करता हूँ, यहाँ पर देखिए मेरा तैयार है। ये बायो एंजाइम है आप बोल सकते हैं, क्योंकि मैं तैयार करके एक बाल्टी के अंदर इनको रख लेता हूँ। इसमें मैंने मस्टर्ड केक भी 250 ग्राम मिक्स किया था, केले के छिलके भी मिक्स किए थे, इसके अंदर मैंने एप्सम सॉल्ट भी डाला था। मेरे पौधों पर इतनी ज़्यादा ग्रीनरी है, एक भी पत्ते आप कहीं से पीले नहीं दिखा सकते हैं।
तो मैंने इसके अंदर मतलब मस्टर्ड केक, बनाना पील्स, साथ ही साथ किचन वेस्ट से मेरा जैसे कि आलू का छिलका हो गया, मटर का छिलका हो गया, जो भी निकलता है किचन वेस्ट वो सब कुछ इसके अंदर डाला था। और मैंने एप्सम सॉल्ट भी इसमें अंदर अलग से मिक्स किया था। ये एक लीटर है मेरा, मैं बहुत ज़्यादा जो है इसको आ, मतलब एक लीटर अगर रहता है मेरे पास तो लगभग पाँच लीटर पानी के अंदर मैं इस तरीके से मिक्स कर लेता हूँ खूब अच्छे से। और उसके बाद अपने पौधों की रूट्स में सीधा जो है इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके, मतलब वन फोर्थ एक लीटर का, ढाई ढाई सौ ग्राम लगभग, इस तरीके से मैं मिक्स करता चला जाता हूँ। बस यही फर्टिलाइज liquid fertilizer पंद्रह दिन के अंतराल पर देता हूँ। कभी कभार जो है बदल कर भी इनको liquid fertilizer देता रहता हूँ। जैसे मेरे पास सीवीड है तो सीवीड का लिक्विड जो है उसको मैं एक चम्मच एक लीटर पानी के अंदर घोलता हूँ और उसके बाद जो है अपने सभी पौधों की पत्तियों पर स्प्रे भी कर देता हूँ और इनकी रूट्स में भी दे देता हूँ। अगला जो रामबाण fertilizer है, मान लो आपके पास सीवीड नहीं है, आप ये बायो एंजाइम भी नहीं तैयार कर पाते हैं, तो बहुत आसानी से उपलब्ध होने वाली डीएपी। तो दोस्तों ये हैं डीएपी के दाने। डीएपी के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में जो है फास्फोरस होती है और हमारे marigold के पौधों को एक बैलेंस fertilizer की क्वांटिटी जो है वो चाहिए होती है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की। तो कुछ नहीं करना है, चार दाने डीएपी के लेने हैं और ये मैंने साइड देखिए यहाँ पर साइड में थोड़ी सी जगह बना ली है और यहाँ पर डालकर जो है इस तरीके से हमको मिट्टी को दबा देना है। बस हो गया ये। मैंने इनको पिछले मंथ दिया था, मतलब जब इनको लगाया था उसी के दो तीन दिन बाद ही दे दिया था और अभी लगभग एक मंथ या अट्ठाईस, सत्ताईस, अट्ठाईस दिन हो रहे होंगे, मैंने फिर से जो है ये दे देना है। मतलब आप अगर जो आपका बायो fertilizer है, मतलब ऑर्गेनिक fertilizer है, अगर आप पंद्रह पंद्रह दिन का के अंतराल पर देते हैं तो केमिकल के लिए आप जो है लगभग सत्ताईस से अट्ठाईस दिन का अंतराल ज़रूर रखिए, मतलब दो हफ्ते, चार हफ्तों का अंतराल आपको रखना ज़रूरी है। तो ये है वो fertilizer जिन्हें हमें अपने प्लांट्स को प्रोवाइड करना है marigold के इस टाइम पर। और बाकी चीज़ें मैंने शेयर कर दी, मिट्टी की गुड़ाई करनी है। फूलों वाले अगर पौधे हैं आपके, जैसे इस तरीके से फूल आ गए हैं, सेम फिनोमिना आपको जो है fertilizer का इस पर भी अप्लाई करना है। बस साथ ही साथ हमको डेड हेडिंग भी करती रहनी है, मतलब जो फ्लावर्स हमारे डेड हो जाएं उनको आप तोड़कर निकालते जाइए। उनको प्लांट के अंदर अगर बने रहने देंगे तो अनायास की एनर्जी जो है हमारा प्लांट इनके ऊपर खर्च करता रहेगा। बाकी घना कैसे बनाना है मैंने स्टार्टिंग में उस वीडियो के मतलब उस प्लांट के साथ आपको बता दिया है। इसी तरीके से मैंने पिंचिंग कर करके अपने इन पौधों को भी घना बनाया था। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.